क्रिश्णा राज कपूर का काड़ियक अरेस्ट के चलते 87 की उम्र में निधन हो गया है लेकिन उनसे जिंदगी से जुड़े एक किसा आज हम आपको बताएंगे दरसल नर्गिस से दूरियां बढ़ने के बाद राज कपूर अपनी पतनी क्रिश्णा के पास लौट आये थे करियर में नर्गिस के बाद उनकी कई अक्ट्रिसेस के साथ जूड़ी बनी शुरुवात में उनका नाम पदमिनी से भी जुड़ा लेकिन वेजन्ती माला से उनकी करीबियों की चर्चा आज भी की जाती है वेजन्ती माला और राज कपूर की शादी की खबर से दुखी होकर क्रिष्णा राज एक बार राज कपूर को छोड़ कर अपने बच्चों के साथ एक होटेल में रहने चली गई थी इसके गुछ समय बाद वह एक दूसरे घर में रहने लगी थी जो की राज कपूर ने फैमिली के लिए बनवाया था इस किस्से का जिक्र एक बार रिशे कपूर ने किया था उन्होंने कहा मुझे याद है जब वेजंदी माला और पापा का सैर था तो मा हमें लेकर मुंबाई के नटराज होटेल में रहने चली गई थी इसके बाद दो महीने के लिए हम चित्रकुट चले गए थे जहां पापा ने हमारे लिए एक अपाटमेंट लिया था उन्होंने मा को दुबारा पाने की भरपूर को शिश्की थी लेकिन वन नहीं मानी थी कई लिंकप्स के चलते भी कृष्णा ने राजकपूर को कभी नहीं छोड़ा वो चुप चाप सब सहती रही हाला की राजकपूर का प्यार अपनी पत्नी खृष्णा कपूर के लिए हर किसी ने सराहा है